हेलो फ्रेंट्स नमस्कार स्वागत इस नहीं वीडियो में बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री उद्धिमी योजना 2020 के बारे में सरकार के द्वारे एक सूचना जारी के जिसमें बताया गया है कि अब तक जो है कितने लोगों ने उद्धिमी योजना के लिए आविदन करा है और सरकार उसमें से कितने लोगों जो है 10 लाग का लोन प्रोवाइड करेगी इसके बारे में मैं आपको इंफोर्मेशन देने वाला हूँ काफी जदा इंफोर्मेशन होने वाला आप सबको पता है कि 18 जून से जो है उद्धिमी योजना का फॉर्म फिलर पे स्टार्ट हुए थे और तीन महीने तक फॉर्म फिल किये गए थे 17 सितंबर तक जो है इसका लास्ट डेट था और 17 सिंदपर को जो है इस पोर्टल को जो जा रहा है आप देख रहें यहां पर लॉग इन भी आप नहीं कर पाईएगा नाहीं यहां पर राइशेशन कर पाईएगा तो फिलहाल 17 तारीक को इसका जो है ख्लोज कर दिया गया है तो हमें इस्पेसली जानेंगे कितने लोगों जो है यहां पर आविदन कर रहा है और केटेगरी वाइज जो है किनको किनको 10 लाख रुपे सरकार यहां पर देने वाली है तो चले फ्रिंट्स वीडियो को सुरू करते हैं मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं डियर सल्विंग फॉरेवर यूट्यूब चैनल तो फ्रिंट्स देख सकते हैं यह जो है नि संतावन हजार जो है अभी तक पूरे बिहार में सभी वर के जो जेनरल लोगों को आवेदन आये हुए हैं तो आप समझ सकते हैं फ्रिंट्स मात्र 8000 लोगों को है यहां पे सरकार पैसा देने वाली है 10 लाख का जिसमें से 5 लाख माप हो जाएगा और 5 लाख रुपे आपक काफी कम अमाउंट में यहां पे लोगों को सेलेक्शन किया जाएगा 57000 आवेदन आये हैं जिसमें से 8000 लोगों को ही चैन किया जाएगा और बाकी लोग का फॉर्म यहां पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा अब देखे यहां पे जो है साब साब बताईगे जनकारी कि महिला हुआ 15,971 युवाओ ने आवेदन किया है वही SCST वर के लिए अलग से योजना है इसके तहट 12,876 आवेदन आये वही 85 वर के 14,327 आवेदन आये योजना के तहट 4 वर के लाभुक के लिए चालू जो भीत्य वर्स है 21,22 ठीक है ना एकरीस आप समझ लेजे उसमें 200 करोर य है यानि फ्रेंड्स आप मान के चलिए 4 योजना है इसमें मान के कैं चलिए है ही 4 योजना जैसे पहला है युवा उद्मी योजना जिसमें जेनरल और OBC आवेदन कर रहे थे दूसरा है महिला सभी वर की महिला इसमें आवेदन कर रहे थी तीसरा है SCST और चौथा था अति पिछड़ा वर्ग मतलब EBC, यह चार योजनाय थी, चारों के लिए अलग से प्रावधान था 200 करोड जो है, सरकार इन चारों वर्गों को प्रोवाइड करेगी लोग, 200 करोड का बीतिय वर्ष, जो चालू, बीतिय वर्ष है, लाभुक को जो है, इस योजनाय के तहर 200 करोड प्रोवाइड किये जाएंगे, तो आप समझ लेजे, 24 का आठ और जो हो जाएगा 800 करोड, और 800 करोड में आप भाग दीजेगा 10 लाग से, तो आपको पता चल जाएगा कि जो है, कितने लोग को सरकार यहां पर पैसा प्रोवाइड करने वाली है, तो 8000 ही यहां पर आएगा ठीक है न, तो उसी तरह से जो है सरकार यहां पर दिख रहे है, काल्कुलेट करके बता रही है कि 8000 लोग को ही यहां पर चेयन किया जाएगा, अगर सब कोई 10-10 लाग का आवेदन करेगा तो, बोला गया कि मुख्यमंत्री उधमियो जोना कि लगभग 57000 लोगों ने प्रजक्ट कर दिया जाएगा, तो एस्कूटनी के परकिरिया बहुत ही जल्द प्रारंब हो जाएगी और आपको मेसेज मिलना सुरू हो जाएगा कि आपका जो है लोन सेलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है, अभी आप जो वेबसाइट पर जाएंगे लोग नहीं हो पाएं जाएंगे, ऐसा तो नहीं है, ना ही इसका कोई परफॉर्मा त्यार किया गया है, कि किस माध्यम से, किस प्रोपेगेंडा से, किस परकिरिया से सेलेक्शन किया जाएगा, यहां बस बोला गया है कि अध्यचता बैठी की कमेटी होगी, उस कमेटी में लोगों का चेहन किया ठीक है, अब बोला गया मुख्यमंत्री, उध्यमी उजना के तहत, SCST पिछड़ा वह समान्य वर्क के महिला वर्क को 2,000 लबायर्थियों का चेहन किया जाएगा, मतलब जो है, सभी अलग-अलग, मतलब कैटेगरी वाई, जो मैंने आपको चार बताया, चारों में से 2,000 लो का चेहन यहाँ पे किया जाएगा, बोला जा रहा है कि चैनितला भार्तियों को 10 ला करेड़ दिये जाएंगे, जिसमें 5 लाग हनुदान और 5 लाग कम ब्याजवाले रिर्ड के रूप में है, 84 असान किस्तों में लाभुकों यह रासिल उटानी है, SCST समुदाय के लाभुक नहीं हो पाएंगे, अभी सरकार जो है, बहुत ही जल्द, एसकूटनी करेगी, अध्यक्षता बैठेगा, उसमें जो है, किसको सेलेक्शन किया जाएगा, किसको नहीं किया जाएगा, अब जो है, जो उध्योग भी भागे, उसके हैंड में है, वो जिसको चाहेगा, उसको नहीं दे सकता है, यह डिपेंड करता है, एसकूटनी में काफी संतावन हजर फॉर्म तो आ चुके हैं, बट एसकूटनी में अगर किसी का फॉर्म गलत पाया जाता है, तो अब जो है, आपको वेट करना है, अब यहां पर में भी हो सकता है, कुछ दिन बाद यहां पर स्ट जैसे चीजों को पुछा जा सकता है, कि किस तरका आप उध्योग लगा रहे हैं, किस तरका उध्योग नहीं लगा रहे हैं, इस तरका अभी प्रोसेस हो सकता है, आपको पटना जो है, डॉक्मेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया भी जा सकता है, तो वो सब चीज़ आपको मॉवाइल पे SMS आएंगे, आपको मेल पे SMS आएंगे, तो आप अपना मॉवाइल SMS इमेल जो है चेक करते रहेंगे, उमीद करता हम फ्रिंट्स आपको समझ में आगे जो की इसकी जनकारी, एसकूटनी चल रहा है, जिससे एसकूटनी कंप्रीट होगा, उसके बाद से जो है सेलेक्शन प्रोसेस हो जाएंगे, मिलते हैं फ्रिंट्स नेक्स मिडियो में हमें दीजे जाये तो और देखते ले डियर सेल्विंग फॉरेवर, तैंकी फॉर वाचिंग, जैहिन